वंदे गो मातरम जहीगो माता साथियों क्या आप जानते हैं गाई के गोबर में खून क्यूं आता है क्या आप जानते हैं गाई के गोबर में खून आने को कैसे रोका जाए क्या आप जानते हैं एसी टीटमेंट जो आप घर पे ही कर सकते है क्या हमें डोक्टर से पहले कुछ सारवार करनी चाहिए या डोक्टर पे ही आधर रखना चाहिए यही सब विशेयों को लेके आज बात करते हैं गाई के गोबर में कहीं लोग मुझे कहते हैं खून आता है तो खून आना मतलब आत की सुजन और आत का एक इंफेक्शन माना जाता है इंगलीज में तो उस प्रकार से जब यदि ऐसा हो रहा है तो आज मैं आपको चार पांच तुटके बताने की कोसिस कर रहा हूँ और मैं ऐसी बात नहीं कर रहा हूँ कि डोक्टर को बुलाना ही नहीं है डोक्टर को तो बुलाना ही है लेकिन अपने कर्म को रोकना नहीं है किसी के आधर पे बैठे नहीं रहना है जब तक डोक्टर साब आते है तब तक आप क्या करेंगे बंधुव गोबर में खून आने के कहीं कारण हो सकते हैं एक तो आपकी जो डाइट है गोमाता को खिलाने की चीजे है उसका आप एनलिसिस करें उसमें क्या चीज ऐसी आप दे रहे हैं जिसके कारण गोमाता का आंत सुख रहा है उसका खाया हुआ एकदम ड्राई हो रहा है एक तो उसका बारे में जानिए यदि आप गोवार का भूस गेंग का भूस ऐसी चीजे देते हैं तो भी गोबर में खून आ सकता है यदि आप ऐसी कोई चीज दे रहे हैं जैसे कोई जहरीले पोधे जैसे आपने कुछ काट के दिया है उसमें कुछ जहरीले पोधे आ गए है तो उसके कारण भी आ सकता है गोमाता की आंत सुजन हो जाती है तो ऐसे कारण भी खुन आ सकता है तो कहीं कारण है मित्रो गोमाता के गोबर में खुन आने का तो सबसे पहले बेल फल जो भगवान सीव को चड़ने वाली बिली है उसका बेल फल का मावा और गुड उसका जूस बना के आप तुरंत गोमाता को पिला दीजिए उससे काफी लाब होगा कोई केस में उससे लाब नहीं होता है तो आधा किलो दही उसमें 100 ग्राम इसब गुल जिरा इसब गुल जो सफेद जिरा आता है वो मिला के पिला दीजिए उससे उसमें काफी लाब होगा उसमे लाब उससे नहीं होता है तो सबसे पहले उसको आधे किलो मक्षन में पचास ग्राम हल्दी गुन-गुना करके आधा किलो ले बढ़ी गाई थो चोटी गाई है तो तेंसो ग्राम भी ले सकते हैं उसको अलका सा गुन-गुना करके उसको पिला दीजिए उससे भी काफी लाब मी लगा यदि उससे आगे देखना है यदि गाई को लगता है कि सारी चीज़े डिस्टप है अफसेट है खाना पिना पेट गोबर सब चीज़े दूद देना तो उसको रोज एक लिटर देशी गाई के दूद में एक लिटर ड्रिंकिंग सोडा पिला ये रात को ताकि उसके आप बोडी का पीएच ना वो जड़ से साथ से नो के बीच में आ जाए तो अंदर से ही वो ठीक हो जाए बोडी पुरा आलकलाइन हो जाए क्योंकि सोडा में CO2 होता है दूद के साथ CO2 मिलने से दोनों चीज मिलती है तो पुरा आलकलाइन हो जाता है बोडी और एसे समय में आपको सावधानी रखनी चाहिए गाय को ऐसा सुखा खाना नहीं देना चाहिए जिसे ड्राइमेटर के कारण गोमाता के अंदर सरीर के अंदर पानी की कमी खड़ी हो ऐसी चीज नहीं देना चाहिए एसे समय पे रोज सुबह दो लिटर देशी गाय की चाहस संस्कृत में तक्र बोलते हैं चाहस के अंदर पचास ग्राम सोडा बाई कार्बोनेट डाल के पिलाएंगे तो बोडी के अंदर जो स्टमक रूमीन के अंदर माइक्रो फ्लोरा जो है उसका डेवलोप्मेंट का काम ब सुखी जुवार दे सकते हैं सुखा जंगल का घास दे सकते हैं परन्तु शरीर के अंदर से पानी सुचने वाली सीज है वो नहीं देना जैसे कि गयों की भूस अरहर का चावल का जो का सरसव का तील का बाजरे का यह सब हैना डियाइड्रेशन खड़ा करता है शरीर के गोमाता के जो आत है उसके अंदर सोख जाता है गोबर तो ऐसा भी नहीं करना और यदि इसमें आप जैसे केठे को जाड को आप पहचानते हैं तो केठा जो है वो केठा एक केठा दिन में तीन बार पिलाने से गाई के गोबर में खून आने में काफी आराम मिलता है यह से आप डोक्टर को बुलाइए डोक्टर साब के आने तक आप यह कर सकते हैं या तो आप पहले एक दिन इसका प्रयोग करिए दो दिन उसके बाद डोक्टर साब को बुलाइए परन्तु इंतजार नहीं करना है में आप आप नए नए गोपा लखे तो आपको हो सकता है हाक्ण होती है तो भी हमारे काम के बरोबर का؛ भागिदार और हमारे पुन्य का आगदार बनता है इस प्रकार से आप हमारे इस मुहीम को अपालन को मजबूत करने की मुहीम को सहयोग दे सकते हो भी आपकी एक बहुत जाइको माता वंदे को मात्रम